नमस्कार दोस्तों, PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मैं रामलाल रायकवार, प्रवक्ता राजनीति विज्ञान, पहलवान गुरुदीन विधि महाविद्यालय पनारी ललितपुर। आज का जो हमारा अध्ययन का विषय है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम की प्रमुख विशेषताएँ। भारतीय संविधान का जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में हुआ है, इसकी जो प्रमुख विशेषताएँ हैं उनका विधिवत अध्ययन करेंगे। भारतीय संविधान तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे में पंचायत राज संबंधी संगठित विभिन्न समितियों और विभिन्न प्रस्तावों को समाविष्ट कर एक सशक्त संगठन का निर्माण किया गया है, जिसकी प्रमुख विशेषताएँ निम्न बिंदुओं के अंतर्गत अध्ययन के स्वरूप में की जाएँगी। पहला जो पॉइंट है, प्रत्येक गाँव में एक ग्राम सभा होगी। ग्राम स्तर पर पंचायत क्षेत्र में मतदाताओं के रूप में पंजीकृत समस्त वयस्क व्यक्ति ग्राम सभा के सदस्य होंगे। यह सभा ग्राम स्तर पर शक्तियों का भोग करेगी और उन कार्यों को संपन्न करेगी जो कि राज्य विधानसभा द्वारा प्रदान किए जाएँगे। तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत जो दूसरी विशेषता है, प्रत्येक राज्य में ग्राम, माध्यमिक और जिला स्तरों पर पंचायतों का गठन किया जाएगा। अतः पंचायती राज संरचना के संबंध में एक रूपता स्थापित की जाएगी। 20 लाख से कम की जनसंख्या वाले राज्यों को माध्यमिक स्तर पर पंचायत के गठन के संबंध में छूट दी जाएगी। तीसरी जो विशेषता है, प्रत्येक स्तर पर पंचायतों के सदस्यों का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से किया जाएगा, जबकि माध्यमिक और जिला स्तर की पंचायतों के सभापतियों का चुनाव प्रत्यक्ष रूप से होगा। ग्राम स्तर पर पंचायत के मुखिया के चुनाव की पद्धति का राज्य सरकारों द्वारा निर्धारण करने का उपबंध किया गया है। चौथी जो विशेषता है, प्रत्येक स्तर पर एस सी एस टी के लिए उनकी जनसंख्या के अनुपात में पदों के संरक्षण की व्यवस्था की गई है। महिलाओं के लिए कम से कम एक तिहाई सीटों के संरक्षण का उपलब्ध है।
और इसके संबंध में एक पंचायत में प्रत्येक निर्वाचन के समय निर्वाचित क्षेत्रों का निर्धारण बारी बारी से किया जाएगा। इसी प्रकार सभापति के पद के संबंध में भी महिलाओं के लिए आरक्षण की व्यवस्था की गई है। अगली जो विशेषता है, सभी पंचायती राज संस्थाओं की कार्यावधि पाँच वर्ष निर्धारित कर दी गई है। प्रतिस्थापना की स्थिति में यह आवश्यक है कि विघटन की तारीख के पश्चात छः माह के अंतर्गत ही पंचायत के चुनाव संपन्न कराए जाएँगे। तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन की जो अगली विशेषता है, राज्य विधानसभाओं को यह अधिकार दिया गया है कि वे पंचायतों को कर लगाने, एकत्रित करने, स्थानीय करों के विनियोजन करने की समुचित शक्ति सौंपें और इसके साथ ही राज्य की संचित निधि में से पंचायतों को सहायता अनुदान प्रदान कर सकती है। संविधान की जो अगली विशेषता है इसमें अधिनियम में पंचायतों को टैक्स, ड्यूटी फ़ीस इत्यादि लगाने का अधिकार दिए जाने का प्रावधान है। पंचायतों की वित्तीय स्थिति पर विचार और पुनर्विचार करने के लिए एक वित्त आयोग के गठन का भी प्रावधान है, जिसे हर पाँच वर्ष पश्चात पुनः गठित किया जाएगा। यह आयोग राज्यों और स्थानीय इकाइयों में धन के वितरण के लिए राज्यों को उचित सुझाव देगा। अधिनियम की जो अगली विशेषता है, पंचायतों में निरंतरता बनाए रखने के लिए अधिनियम में यह व्यवस्था प्रदान की गई है कि समस्त पंचायतें जो कि अधिनियम के क्रियान्वयन से पूर्व कार्यरत थीं, अपनी कार्य अवधि तक बनी रहेंगी, जब तक कि राज्य विधानसभा द्वारा उनके विघटन संबंधी प्रस्ताव न पारित कर दिया जाए। अधिनियम की जो अगली विशेषता है, पंचायती राज संस्थाओं को कल्याणकारी व्यवस्था और विकासात्मक क्षेत्रों में व्यापक शक्तियाँ प्रदान की गई हैं। इन विषयों के संबंध में निर्णय लेने, योजना बनाने और परियोजनाओं के निर्धारण का अधिकार है। इन संस्थाओं की शक्ति सूची में शिक्षा प्रसार, तकनीकी प्रशिक्षण एवं व्यावसायिक शिक्षा, कृषि, भूमि सुधार, लघु उद्योग विकास जैसे कई विधिक विषय हैं। अधिनियम की जो अगली विशेषता है, राज्यों के लिए आवश्यक है कि वे इस अधिनियम के उपबंधों के अनुरूप ही अपने पंचायत कानूनों में परिवर्तन करें और यह परिवर्तन इस अधिनियम के लागू होने के पश्चात अधिक से अधिक एक वर्ष में होना चाहिए। अर्थात अप्रैल तेईस उन्नीस सौ चौरानवे तक पंचायती संस्थाओं को सशक्त करने संबंधी कानून बनाए जाएँगे, विद्यमान कानून में परिवर्तन किया जाएगा। अतः संवैधानिक उपबंध द्वारा भारत में पंचायती संस्थाओं को संवैधानिक मान्यता प्रदान की गई है और यह कहा जा सकता है कि भारत राजनीतिक सत्ता को निम्नतम स्तर तक हस्तांतरण करने के मोड़ पर पहुँच चुका है। इस प्रकार लॉर्ड रिपन के स्थानीय स्वशासन के विचार से तिहत्तरवें संवैधानिक संशोधन में अंतर्निहित स्वशासन की संस्थाओं की स्थापना तक की यात्रा लगभग एक शताब्दी से अधिक का समय लग गया। यह विकास हमारी संघीय व्यवस्था के लिए उल्लेखनीय है। अतः आज के जो हमारा टॉपिक था, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे के अंतर्गत जो पंचायती राज का गठन किया गया, उसकी विशेषताओं का संपूर्ण अध्ययन किया। धन्यवाद।